हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको कुछ बताने वाला हूँ, बहुत अच्छी टिप्स देने वाला हूँ, बहुत अच्छी ट्रिक बताने वाला हूँ जो आप डेली बेसिस पे यूज़ नहीं करते हैं। तो दोस्तों मैं विशाल अग्रवाल आप सबका स्वागत करता हूँ आपके और हमारे अपने चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो amazing है, इसे स्किप ज़रा सा भी नहीं करना है, इसको आपको यूज़ करना है डेली बेसिस पे अगर आप यूज़ करना चाहते हैं। ओके दोस्तों, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, इनकेस वीडियो पसंद आती है कमेंट करके बताइएगा कैसी लगी। चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबाना ज़रूरी है, उसी से आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारी अपकमिंग वीडियो की और हमें मोटिवेशन मिला करेगी आने वाली वीडियो बनाने के लिए। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आज मैं आपको कॉल से रिलेटेड कुछ ऐसी सेटिंग बताने वाला हूँ जो माइट भी आपको पता हो और माइट भी नॉट. ओके दोस्तों, लेकिन वो सेटिंग आपको यूज़ करनी चाहिए और आप हो सकता है कुछ लोग यूज़ करते हो, लेकिन आपको यूज़ करनी चाहिए, अच्छी सेटिंग्स होती हैं वो। जैसे ही दोस्तों मैं कॉल पे जाता हूँ, कॉल पे जाने के बाद दोस्तों इस तरीके से मुझे यहाँ पे सेटिंग आपको दोस्तों हो सकता है फ़ोन में डिफरेंट तरीके से अलग-अलग फ़ोन में अलग-अलग तरीके से सेटिंग्स आती हैं। तो जैसे ही आप कॉल पे जाएंगे, Call Settings पे जाएंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन आता है सेटिंग का। हो सकता है आपके में थ्री डॉट का ऑप्शन आता हो, वहाँ से सेटिंग पे जाते हो। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे सेटिंग्स मिल जाती हैं कॉल से रिलेटेड। अब ये सेटिंग्स करती क्या है मैं आपको बताता हूँ। कॉल रिकॉर्डिंग, दोस्तों कॉल रिकॉर्डिंग एक ऐसी सेटिंग है जिसके लिए आप एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, लेकिन आजकल most of the Android devices में ये सेटिंग आपको इनबिल्ट मिलती है। इससे क्या होता है, आप सेट कर सकते हैं रिकॉर्डिंग, जब भी किसी की कॉल आए वो खुद ही रिकॉर्ड हो जाएगी। ये इनबिल्ट अब मोबाइल के अंदर आ जाती है, ज़्यादातर आपको Android डिवाइस में मिल जाती है। ओके दोस्तों, यहाँ पे अंदर जाके आप चाहें तो मैनुअली, मैनुअली कहने का मतलब है सेलेक्टेड नंबर्स पर या फिर सब नंबर पर रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। सेलेक्टेड नंबर पर जाकर आप क्या कर सकते हैं, आप चाहते हैं अननोन नंबर से कॉल आए वो रिकॉर्ड हो जाए, तो उसके लिए ये सेटिंग ऑन कर सकते हैं। बाकी आप अपने हिसाब से इसे सेट कर सकते हैं। ओके दोस्तों, call recording notification, in case आप चाहते हैं कि नोटिफिकेशन नहीं आए रिकॉर्डिंग की तो आप वो भी कर सकते हैं इसे बंद करके। लेकिन रिकॉर्डिंग अगर आपको बंद करनी है तो उसके लिए नीचे वाला बटन आपको ऑफ करना होगा, ये वाला। ओके दोस्तों, मैं इसे वापस ऑन कर देता हूँ और ये सारी सेटिंग आपको आपके इंटरनल स्टोरेज में मिल जाती हैं। ओके दोस्तों, सारी रिकॉर्डिंग जितनी भी हैं। बाहर आ जाते हैं। कॉल फॉरवर्डिंग, कॉल फॉरवर्डिंग कुछ लोग यूज़ करते हैं, कुछ लोग नहीं। कॉल फॉरवर्डिंग इन केस अगर आपको आपकी सिम फॉरवर्ड करानी है किसी नंबर पे, तो आप यहाँ पे जाके उससे आप फॉरवर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। अपने फ़ोन पे जाइएगा, सिम को यूज़ कीजिएगा और उस पर नंबर डाल दीजिएगा, आपकी आने वाली कॉल आपकी फॉरवर्ड हो जाएंगी सारी की सारी। ये सेटिंग आपको ज़्यादातर लोगों को पता होगी।
देन दोस्तों एक सेटिंग आती है कॉल वेटिंग। जैसा कि नीचे लिखा हुआ है during a call notify me of other incoming call. Okay दोस्तों, यहाँ पे जाएंगे दोस्तों, यानी कि इन केस आपके पास कोई भी कॉल आती है, अगर आप चाहते हैं कि आपको नोटिफिकेशन आए ड्यूरिंग दी कॉल, तो आपको ये सेटिंग ऑन करनी होगी। ओके दोस्तों, incoming call setting, additional incoming call option, यहाँ पे जाके आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, जैसे कि flip to silence ringer. Okay दोस्तों, यानी कि आप जैसे ही फ्लिप करें साइलेंस हो जाए रिंग, रिंग यानी कि थोड़ी साइलेंस हो जाए। Quiet ringer when lifted, phone उठाएं तो क्वाइट हो जाए रिंगिंग, तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, इंक्रीज रिंगटोन वॉल्यूम, यानी कि ग्रेजुअली आपकी जो वॉल्यूम है वो बढ़नी चाहिए, यानी कि जैसे ही कॉल आई है पहले धीरे कॉल की आवाज़ हो, देन धीरे धीरे ग्रेजुअली वो इंक्रीज़ होता रहे। ओके दोस्तों, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। फ्लैश व्हेन रिंगिंग, आप फ्लैश करना चाहते हैं, यानी कि लाइट जला कर जब भी कॉल आए, क्योंकि अंधेरे में कुछ लोगों को ये चीज़ें अच्छी लगती हैं, तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं। प्रॉक्सिमिटी सेंसर भी एक सेटिंग है। म्यूट फर्स्ट रिंग, ये भी एक अच्छी सेटिंग है। म्यूट फर्स्ट रिंग क्या होता है, अननोन नंबर से जब भी कॉल आए पहली कॉल म्यूट होनी चाहिए, तो वो आप इस सेटिंग से कर सकते हैं, जो कि लोग यूज़ नहीं करते। ये सेटिंग बहुत अच्छी है। Identify unknown number, unknown number को आइडेंटिफाई करने के लिए आजकल कॉलर आईडी का ऑप्शन आपको मिल जाता है हर Android फ़ोन में, तो ये सेटिंग बहुत अच्छी है, तो आप इस सेटिंग को भी ऑन करके रखा कीजिए अपने फ़ोन में। ओके दोस्तों, बाहर आके ब्लॉक लिस्ट आप ऑन कर सकते हैं। ब्लॉक लिस्ट में इनकेस अगर आपको किसी को करना है ब्लॉक तो आप कर सकते हैं। ओके दोस्तों, show location, contact location, don't auto dial country code. Okay दोस्तों, ये भी एक सेटिंग है जो आप यूज़ कर सकते हैं। ऑटो आंसर, अगर आप खुद से आंसर देना चाहते हैं, कहने का मतलब है इसके अंदर आप जैसे ही जाएंगे automatically pickup incoming call, incoming call को ऑटोमेटिकली ये पिक कर लेगा अगर ये सेटिंग चालू है तो। इस सेटिंग को बहुत कम लोग यूज़ करते हैं क्योंकि इसके बहुत सारे डिसएडवांटेज भी हैं, लेकिन इसके एडवांटेज भी हैं। इनके साथ चाहते हैं कि आपकी कॉल खुद ब खुद हो जाए, आंसर ऑटो आंसर हो जाए, तो आप इसे ऑन कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसे बंद रहने दीजिए। ज़्यादातर लोग इसे बंद करके रखते हैं और इसे नेसेसरी रीज़न के लिए ही ऑन करते हैं। ओके दोस्तों, बैक आ जाते हैं। एडवांस सेटिंग में जाके और भी बहुत सारी सेटिंग है जिनके बारे में फर्दर आपको किसी वीडियो में बताऊंगा। आज की वीडियो में इतना ही है। ये जो सेटिंग मैंने बताई है इनको एक बार आप यूज़ करके देख सकते हैं, मज़ा आएगा। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, ये वीडियो वर्थ इट होगी। ओके दोस्तों, अगर एक परसेंट भी वर्थ इट हो तो मुझे लगेगा मैंने जो वीडियो बनाई है, इतनी मेहनत की है, ये सक्सेसफुल रही। वीडियो को लाइक करना बनता है, चैनल को सब्सक्राइब करना बनता है। दोस्तों मैं इतने टाइम से यूट्यूब पे हूँ और मेरे अभी तक सिर्फ चौंतीस पैंतीस हज़ार ही सब्सक्राइबर हुए हैं। मुझे तकरीबन तीन साल से ऊपर हो गए, बट कोई दिक्कत नहीं है। आप सब्सक्राइब नहीं करते प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, मेरी मेहनत को थोड़ा अप्रिशिएट कीजिए। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।